हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो शुरू करते हैं आज का एपिसोड। एपिसोड 150 अनटाइटल्ड चैप्टर। अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि शकीरा सितारा को कारागृह के उस रूम से काल कर बाहर खड़े दो अंगरक्षक को उस कमरे का द्वार बंद करने को कहकर सितारा को लेकर वहां से चला जाता है। वहीं उन दोनों के उस रूम से जाने के बाद वो चारों बॉयज राहत की सांस लेते हैं और एक दूसरे से कहते हैं, आज तो बाल बाल बच गए, नहीं तो पता नहीं वो दोनों हमारे साथ क्या करते। उद्धरण चिन्ह डॉट। उनकी बात सुनकर नेहा जी कहती है, तुम सब सच कह रहे हो, वो तो अच्छा हुआ कि श्रेया और शिव ने पहले ही हमको इन सब के बारे में सब बता दिया था और आगा भी किया था, पर पता नहीं फिर भी कैसे हम इन लोगों के कैद में आ गए। उद्धरण चिन्ह डॉट। उनकी बात पर सब सहमत थे। वेदांत कहता है, बात तो आपने बिल्कुल सही कही बड़ी मॉम, पता नहीं भाई और भाभी की वन मंथ एनिवर्सरी पर ऐसा क्या हुआ कि हम सब बेहोश हो गए थे और जब हमारी आंखें खुली तो हम यह इस जेल में कैद है। उद्धरण चिन्ह डॉट। अब आगे वेदांत की बात सुनकर रणविजय को कुछ क्लिक हो गया तो वो सारी फैमिली की तरफ देखकर कहते हैं, आप सबने एक बात नोटिस की क्या, वो जो उस लड़की क्या नाम है उसका? उद्धरण चिन्ह डॉट। रोहन तपाक से बोलता है, वो नकचड़ी राजकुमारी सितारा। उद्धरण चिन्ह डॉट। रणविजय कहते हैं, हाँ वही उसके साथ जो शख्स था जिसका नाम शायद शकीरा है, वो तो वही है ना जो सिंघानिया मेंशन में सर्वेंट का काम कर रहा था। उद्धरण चिन्ह डॉट। रणविजय जी की बात सुनकर सबका ध्यान उस तरफ जाता है। नेहा जी कहती है, हाँ भाई साहब आपने ठीक कहा, मुझे भी वो कुछ जाना पहचाना लग रहा था पर याद नहीं आ रहा था, वो वही नौकर है जो महीने पहले सिंघानिया मेंशन में काम के लिए आया था। उद्धरण चिन्ह डॉट। आदित्य कहता है, तो इसका यही मतलब था जब से गुड़िया और शिव हिमालय गए हैं तब से ही वो लोग सिंघानिया मेंशन में रहकर सब और नजर रख रहे हैं। गुड़िया और शिव के होते तो वो आसानी से पकड़े जाते। उद्धरण चिन्ह डॉट। विकी कहता है, हाँ आदि भाई आप बिल्कुल सही कह रहे हो, ये सब बेहद पहले से ही हमें किडनैप करने के लिए हमारे घर पर थे। उद्धरण चिन्ह डॉट। कबीर जी कहते हैं, वो तो सब ठीक है, और अब आगे हमें क्या करना है? उद्धरण चिन्ह डॉट। उनकी बात पर रोहन, विकी और वेदांत के साथ आदित्य खुशी की तरफ देखते हैं। सबको इस तरह अपनी तरफ देखते देख खुशी जो कि अपने दादू का हाथ पकड़े थी, वो उनसे कहती है, तुम सब मेरी तरफ ऐसे क्या देख रहे हो? उद्धरण चिन्ह डॉट। रणविजय जी खुशी के पास जाकर उसके सर पर हाथ रखकर बालों को सहलाते हुए कहते हैं, बेटा तुमको याद है क्या श्रेया हिमालय जाने से पहले तुम्हारे पास आई थी और उसने तुमको एक संदूक दिया था जो तुमको हर समय अपने पास रखने को कहा था। उद्धरण चिन्ह डॉट। रणविजय जी की बात सुनकर खुशी अपना सर हाँ में हिलाते हुए कहती है, हाँ अंकल भाभी मेरे पास आई थी और उन्हें मुझे एक संदूक भी दिया था और साथ में उन्होंने कहा था कि जब हम किसी प्रॉब्लम में फंस जाए और कोई रास्ता न मिले तो वो संदूक खोल ले, हमें रास्ता मिल जाएगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। आदित्य खुशी के सामने आकर खड़ा होता है और कहता है, वो संदूक कहाँ पर है? खुशी आदित्य की तरफ देखकर कहती है, वो संदूक तो मैं हमेशा अपने साथ लेकर घूमती हूँ।
इतना कहकर वो अपने गले में पहनी हुई चैन निकलकर आदित्य को देखती है। उद्धरण चिन्ह डॉट। आदित्य एक नज़र खुशी की तरफ़ देखता है, फिर उसके हाथ में मौजूद चैन को जिसे देखकर वो अपने एक हाथ से अपने माथे पर रब करता है और खुशी से कहता है, डॉल, आप मुझे ये चैन क्यों दिखा रही हो? गुड़िया ने तुमको संदूक दिया था ना, तो वो कहाँ है? उद्धरण चिन्ह डॉट। वही रोहन खुशी के हाथ में पकड़ी हुई चैन को अपने हाथ में लेकर कहता है, छुटकी, तुमको भाभी ने संदूक दिया था, तुमको उसे दिखाने को कहा था, ना कि तुम्हारी इस चैन को। विकी कहता है, कहीं तुम संदूक घर पर तो नहीं छोड़ आई। उद्धरण चिन्ह डॉट। वेदांत कहता है, पता नहीं भाभी ने संदूक तुमको ही क्यों दिया, अगर देना होता तो हम में से किसी की देती ना। उद्धरण चिन्ह डॉट। खुशी जी कब से अपने भाई और आदित्य की बातें सुन रही थी, उसे अब गुस्सा आने लगता है। वो तेज आवाज में कहती है, आप सबका हो गया तो मैं कुछ बोलूं, आप मुझे बोलने देंगे या नहीं? उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात सुनकर सभी शांत हो जाते हैं। कबीर जी कहते हैं, तुम सभी शांत हो जाओ, खुशी तुम बताओ, वो संदूक कहाँ है? उद्धरण चिन्ह डॉट। खुशी अपने डैड और बाकी सारे घर वालों की तरफ देखकर कहती है, डैड वही तो मैं बता रही थी, पर बीच में ये सब शुरू हो गए। उद्धरण चिन्ह डॉट। खुशी रोहन के हाथ से अपनी चैन छीनती है और उस चैन में जो छोटा सा लॉकेट था उसकी तरफ इशारा करके कहती है, ये रहा वो संदूक जो भाभी ने मुझे दिया था। उद्धरण चिन्ह डॉट। सबकी नज़र खुशी के चैन के लॉकेट पर जाती है, जो कि संदूक का मिनी वर्जन था, जिसे देखकर नेहा जी कहती है, ये तो इतना छोटा सा संदूक है, ये हमारी क्या मदद करेगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। बाकी सभी उनकी बात पर सहमत होते हुए कहते हैं, बिल्कुल इस छोटे से संदूक में ऐसा क्या है जो हमारी मदद करेगा। रणविजय जी खुशी के हाथ से चैन लेकर उस संदूक को अपने हाथ में लेकर देखने लगते हैं। वो कहते हैं, अगर गुड़िया ने ये खुशी बिटिया को दिया है तो जरूर उसमें कुछ न कुछ ऐसा है जो हमारी सहायता करने वाला है। उद्धरण चिन्ह डॉट। आदित्य कहता है, डैड ये तो इतना छोटा संदूक की सेब का लॉकेट है, ये कैसे हमें आगे क्या करना है, कैसे यहाँ से निकलना है उसका रास्ता दिखाएगा, या फिर कैसे उस शकीरा और राजकुमारी सितारा से बचना है, क्योंकि उनके इरादे मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहे थे। वो तो अभी हम बाल बाल बच गए हैं, हमें उन दोनों के फिर से यहाँ आने से पहले कोई रास्ता ढूंढना होगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। ऋषभ जी जो इतनी देर से चुप खड़े थे, वो कहते हैं, हाँ रणविजय भाई आदित्य बिल्कुल ठीक कह रहा है, हमें जल्द से जल्द उन दोनों से बचने का कोई रास्ता ढूंढना होगा, नहीं तो अभी वो लोग जितने गुस्से में गए उससे तो यही लगता है कि वो लोग अगली बार पूरी तैयारी से आकर उनका जो भी मकसद है उसे हर हाल में पूरा करेंगे। उद्धरण चिन्ह डॉट। रोहन कहता है, हाँ चाचू आप बिल्कुल सही कह रहे हो, और वैसे भी मैंने एक बुक में पढ़ा था, राजा महाराजाओं के काल में उनके पास किसी को भी अपने वश में करने की शक्ति होती है, कहीं ये दोनों हमें अपने वश में करके उनको जो चाहिए वो न हमसे करवा ले, कहीं हम इनके वश में आकर एक दूसरे के ही दुश्मन न बन जाए। उद्धरण चिन्ह डॉट। रोहन की बात में दम था, उसकी बातें सुनकर सभी सोच में पड़ गए। सभी को अंदर से डर भी लग रहा था, अगर रोहन की बात सच हुई थी आगे क्या होगा।
दादू जो कब से शांत अपनी किसी सोच में गुम थे, वो रणविजय के हाथ में मौजूद उस संदूक के सेप में बने लॉकेट को घुरते हुए कहते हैं, रणविजय वो लॉकेट जरा दिखाना। उद्धरण चिन्ह डॉट। दादू की आवाज़ सुनकर रणविजय अपने हाथ में पका हुआ लॉकेट उनके हाथ में देते हैं। देवराज सिंघानिया उस संदूक के शेप के लॉकेट को बड़े ही बरकाई से देखते हैं और फिर सबकी तरफ देखते हैं, जो कि उनकी तरफ ही बड़े ही उत्सुकता से देख रहे थे। देवराज जी अपने हाथ में मौजूद संदूक के शेप के लॉकेट की तरफ इशारा करते हुए कहते हैं, ये कोई मामूली लॉकेट नहीं है, ये बेहद ही शक्तिशाली लॉकेट है और ये बस अभी हम छोटा दिख रहा है, पर ये छोटा नहीं है, ये एक बड़े यानी कि हमारे हाथ के जितना बड़ा संदूक है। उद्धरण चिन्ह डॉट। उनकी बातें सुनकर दादी कहती है, मतलब आपके कहने का मतलब है कि ये एक जादुई संदूक है जो कि अपना शेप बदल भी सकता है, यानी कि छोटा मोटा कर सकता है। उद्धरण चिन्ह डॉट। उनकी बात पर दादू हमें अपना सर हिलाते हैं। उनकी हाँ सुनकर आदित्य कहता है, तो दादू फिर हम इसे बड़ा कैसे करें, कोई तो तरीका होगा इसका शेप बड़ा करने का। उद्धरण चिन्ह डॉट। आदित्य की बात सुनकर दादू और उनके साथ सभी सोच में पड़ जाते हैं। रणविजय जी कहते हैं, हाँ कोई ना कोई तरीका जरूर होगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। वो खुशी की तरफ देखकर कहते हैं, खुशी तुमको गुड़िया ने और कुछ बताया था इस संदूक के बारे में या और किसी के बारे में? उद्धरण चिन्ह डॉट। उनकी बात सुनकर खुशी सोचते हुए कहती है, अंकल मुझे जितना याद है भाभी ने बस मुझको ये लॉकेट दिया था जो कि संदूक के शेप में था और उन्होंने बस इतना ही कहा था कि ये मुसीबत के समय में हेल्प करेगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। रणविजय जी खुशी की तरफ देखकर कहते हैं, बेटा ध्यान से एक बार फिर याद करने की कोशिश करो, गुड़िया ने कुछ ऐसा कहा हो जो तुमको अभी याद नहीं आ रहा हो। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात सुनकर खुशी फिर से एक बार अपने दिमाग पर जोर डालने लगती है ताकि उसे कुछ याद आए, पर उसके यादों में ऐसा कुछ भी नहीं था। वो रणविजय जी की तरफ देखकर कहती है, नहीं अंकल, भाभी ने और कुछ भी नहीं कहा था। उद्धरण चिन्ह डॉट। रणविजय सबकी तरफ देखकर कहते हैं, आप में से किसी को भी शिव या श्रेया ने कुछ कहा हो, याद करने की कोशिश करो, कुछ तो ऐसा कहा होगा या कोई चीज़ दी होगी। क्योंकि अगर गुड़िया ने खुशी को ये संदूक वाला लॉकेट देकर कहा है कि ये मुसीबत के समय में मदद करेगा तो कुछ तो ऐसा होगा, क्योंकि ये संदूक अभी अपनी ओरिजिनल शेप में नहीं है और उसे अपने असली शेप में आने के लिए कुछ तो ऐसा होगा जो हमारे ही पास है पर हम उसे अभी अनजान हैं। कुछ तो ऐसा है जो हमसे छूट रहा है। तो सब अपने अपने दिमाग में जोर डालो। गुड़िया और शिव हिमालय जाने से पहले उन दोनों ने किसी को कुछ दिया या किसी को कुछ कहा है, उनकी परछाई ने भी कुछ कहा हो तो बताओ। उद्धरण चिन्ह डॉट। रणविजय जी की बात सुनकर सभी एक महीने पहले श्रेया और शिव के जाने से पहले उन दोनों से हुई बातों के बारे में याद करने लगते हैं। तभी दादी को कुछ याद आया। जब श्रेया हिमालय के लिए निकल रही थी तब उसने दादी को एक चैन दी थी जिसमें की के शेप का एक छोटा सा लॉकेट था।
और उसे देते हुए उसने कहा था कि दादी, अगर आप कभी भी किसी मुसीबत में फंस जाए या हमारी फैमिली में कोई मुसीबत आ जाए, जब सारे दरवाजे बंद हो तो इस चैन में जो लॉकेट है नाकी के शेप का वो आपकी मदद करेगा हर दरवाजे के ताले को खोलने की। पर एक बात याद रखना, इसे कभी भी खुद से अलग मत करना और नहीं इसके बारे में जिक्र किसी से करना, सही समय आने पर इसका इस्तेमाल करना। उद्धरण चिन्ह डॉट। ये बात याद आते ही दादी अपने गले में पहनी हुई चैन को अपने गले से निकलकर रणविजय जी की तरफ करके कहती है, रणविजय बेटा, मुझे ये श्रेया बिटिया ने दिया था हिमालय जाने से पहले। उद्धरण चिन्ह डॉट। दादी की आवाज़ से सबका ध्यान उनकी तरफ चला जाता है और उनकी बातें सुनकर सबकी नज़र उनके हाथ में रखी चैन पर चली जाती है, जिसमें कि शेप एक छोटा सा लॉकेट था। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड। आप सबको आज का ये एपिसोड कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताना। कहानी में आगे क्या होगा जानने के लिए सुनिए कहानी का अगला episode. Friends, thank you for watching episode 151 untitled chapter. अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि तभी दादी को कुछ याद आया। जब श्रेया हिमालय के लिए निकल रही थी तब उसने दादी को एक चैन दी थी जिसमें की के शेप का एक छोटा सा लॉकेट था और उसे देते हुए उसने कहा था कि दादी, अगर आप कभी भी किसी मुसीबत में फंस जाए या हमारी फैमिली में कोई मुसीबत आ जाए, जब सारे दरवाजे बंद हो तो इस चैन में जो लॉकेट है नाकी के शेप का वो आपकी मदद करेगा हर दरवाजे के ताले को खोलने की। पर एक बात याद रखना, इसे कभी भी खुद से अलग मत करना और नहीं इसके बारे में जिक्र किसी से करना, सही समय आने पर इसका इस्तेमाल करना। उद्धरण चिन्ह डॉट। ये बात याद आते ही दादी अपने गले में पहनी हुई चैन की अपने गले से निकलकर रणविजय जी की तरफ करके कहती है, रणविजय बेटा, मुझे ये श्रेया बिटिया ने दिया था हिमालय जाने से पहले। उद्धरण चिन्ह डॉट। दादी की आवाज़ से सबका ध्यान उनकी तरफ चला जाता है और उनकी बातें सुनकर सबकी नज़र उनके हाथ में रखी चैन पर चली जाती है, जिसमें कि शेप एक छोटा सा लॉकेट था। अब आगे रणविजय जी दादी के हाथ में जो कि शेप का लॉकेट की चैन थी उसे अपने हाथ में लेकर ध्यान से देखते हैं। उनके पास खड़े कबीर जी भी उस लॉकर में मौजूद उस छोटी सी की को देख रहे थे, साथ में उस छोटे से संदूक के शेप के लॉकेट को। तभी उनकी उस संदूक लॉकेट में एक छोटा सा होल दिखता है, जो कि शायद उस संदूक की की का हो। वो रणविजय जी से कहते हैं, रणविजय देखो, इस लॉकेट में एक छेद है जिसमें माँ ने जो अभी तुमको की शेप का लॉकेट दिया है वो कि इस छेद में आसानी से बैठ सकती है। कबीर जी की बात पर रणविजय जी का भी ध्यान उस संदूक के शेप के लॉकेट में जो छोटा सा छेद था उस तरफ चला जाता है। वो उसे देखकर अपने हाथ में मौजूद उसकी को उस संदूक के छेद में डालते हैं और उसकी को राइट साइड में घुमाते हैं। उनके ऐसे करते ही उनके हाथ में मौजूद उस छोटे से की शेप लॉकेट की साइज बड़ी हो जाती है। अब उनके हाथ में जो छोटा सा संदूक था वो अब उनके हथेली जितना बड़ा हो गया था। सभी के चेहरे पर उस संदूक को अपने ओरिजिनल शेप में देखकर स्माइल आ जाती है। रणविजय जी उस संदूक को ओपन करते हैं। संदूक ओपन होते ही उसमें से तेज रोशनी निकलती है, जिससे सबकी आंखें बंद हो जाती है। और थोड़ी देर बाद जब वो रोशनी कम हो जाती है तो सब अपनी आंखें खोलते हैं तो वो सब अपने आप को एक अलग ही जगह पर पाते हैं।
दूसरी तरफ़ शिव और श्रेया अपने सामने आ रही हर एक बाधा को पार करते हुए आगे बढ़ रहे थे। शिव और श्रेया इस वक्त एक तितली के रूप में ब्लैक आइलैंड की तरफ़ बढ़ रहे थे। तभी पता नहीं कहाँ से अचानक एक तेज हवा का झोंका आता है और दोनों ही उस हवा के बहाव के कारण ब्लैक आइलैंड की जगह व्हाइट आइलैंड के अंदर एंटर होते हैं। व्हाइट आइलैंड पर कदम रखते ही श्रेया और शिव अपने असली रूप में बदल जाते हैं, जिसे देखकर दोनों ही एक पल के लिए हैरान होते हैं और अपने आसपास देखने लगते हैं। तो उनको अपने सामने एक बेहद ही बड़ा खूबसूरत व्हाइट महल दिखाई देता है, जिसे देखकर पता नहीं क्यों पर दोनों का मन उस महल में जाने का हो रहा था। और वैसे भी उनको इस महल से या अभी वो जिस जगह पर थे वहाँ से कोई भी नेगेटिव वाइब्स नहीं आ रही थी। इसलिए दोनों ही एक दूसरे का हाथ पकड़े उस महल की तरफ़ बढ़ने लगते हैं। कुछ ही समय में दोनों ही उस महल के एंट्रेंस पर खड़े थे। श्रेया अपना हाथ आगे बढ़ाकर महल के बड़े से डोर को हल्का सा हाथ लगती है। उसके बस उस डोर को छूने भर से वो डोर ओपन हो जाता है, जिसे देखकर शिव और श्रेया दोनों ही हैरान होते हैं। वही उसी महल के एक बड़े से कमरे में पवित्र एंजल की आत्मा जो अपनी रानी एंजल के व्हाइट आइलैंड पर लाने के लिए ध्यान में बैठी थी, जब शिव और श्रेया के व्हाइट आइलैंड में कदम रखते ही उसको एहसास होता है कि वो जिसका एक हज़ार सालों से राह देख रही थी, वही नहीं बल्कि ये पूरा व्हाइट आइलैंड के साथ यहाँ पर रहने वाली हर एक एंजल अपनी रानी का एक हज़ार सालों से इंतज़ार कर रही थी, उनका इंतज़ार अब खत्म हो गया है। वो एंजल जल्दी से अपनी जगह से खड़ी होकर नीचे जाने के लिए निकल जाती है। जाते वक्त रास्ते में उसको जो भी देखता सब उसके चेहरे पर कि वो तेजस्वी मुस्कान देखकर उसके पीछे चल रहे थे। कुछ ही समय में वो एंजल उस महल के हॉल में खड़ी थी और उसके पीछे सारी उस महल में रहने वाली एंजल थी। सब उस एंजल से पूछने लगते हैं कि आखिर ऐसी क्या बात है कि तुम इतनी खुश दिख रही हो, हमें भी बताओ। सभी उसको कुछ न कुछ पूछ रहे थे। वो किसी के सवाल का कोई जवाब दिए बगैर अपने हाथ से डोर के तरफ़ इशारा करके सबको उस तरफ़ देखने को कहती है। सभी उस तरफ़ देखते हैं तो उनको श्रेया और शिव महल के अंदर एंटर करते हुए दिखते हैं। उन दोनों को देखकर अनजाने में ही उन सबके चेहरे पर स्माइल आ जाती है। श्रेया और शिव जैसे ही उस महल के अंदर एंटर करते हैं तो उनके सामने व्हाइट कपड़े पहने हुए खड़े इंसान दिखते हैं, जिनको देखकर श्रेया के आगे कुछ धुंधली सी तस्वीर आने लगती है। वो कुछ समझ पाती तभी उसके कानों में किसी की आवाज़ आती है। वो किसी और की नहीं बल्कि अभी जो एंजल अपनी रानी एंजल को व्हाइट महल में आने के लिए प्रार्थना कर रहे थी, वही एंजल जिसका नाम मेहर था, वो श्रेया के आगे आकर अपने घुटनों पर बैठकर अपना सर झुकाकर अपने दोनों हाथों को अपने घुटनों पर रखकर श्रेया को प्रणाम करते हुए कहती है, रानी एंजल आपका आपके महल में स्वागत है। उद्धरण चिन्ह डॉट। वही मेहर एंजल जो कि उन सारी एंजल में से सबसे बड़ी और सबसे शक्तिशाली थी, उस आइलैंड पर रहने वाली सारी एंजल मेहर एंजल को बेहद मानती थी। जब वो सब मेहर एंजल को अपने सामने खड़ी एक बेहद ही तेजस्वी लड़की के आगे झुककर इसको प्रणाम करते हुए देखते हैं तो सब एंजल उसके ही जैसा मेहर ने किया वैसे ही श्रेया को प्रणाम करते हैं। और जब सब एंजल मेहर के नाम से रानी एंजल सुनते हैं तो सबकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता। आखिर इतने सालों से वो भी तो अपनी रानी के लिए इंतजार कर रहे थे। सभी अपनी रानी एंजल के नाम का जय घोष करने लगती है।
वही शिव को तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था ये सब क्या हो रहा है, क्योंकि जहाँ तक उसको याद था कि उसकी पिछले जन्म में भी श्रेया की कोई ऐसी आइडेंटिटी उसके सामने नहीं आई थी। वही श्रेया अपने सामने अपने घुटनों पर बैठी सभी एंजल की तरफ प्यार से देख रही थी। उसको सब याद आ गया था। श्रेया मेहर एंजल के साथ ही बाकी सभी एंजल को खड़े होने को कहती है और शिव का हाथ पकड़कर महल के अंदर बढ़ती है। उसी के साथ सभी एंजल भी अपने चेहरे पर बड़ी सी मुस्कान लिए उसके पीछे चल रहे थे। वही दूसरी तरफ सिंघानिया और मेहरा परिवार अपनी आंखें खोलते ही खुद को अनजान जगह पर देखकर एक पल के लिए तो चौंक जाते हैं, पर फिर सभी अपने आसपास देखने लगते हैं तो वो सभी खुद को एक बेहद ही खूबसूरत गार्डन में पाते हैं। वही रणविजय जी जब अपने सामने के गार्डन को देखते हैं तो वो अपनी आंखें बंद करते हैं तो उनके आगे कुछ दृश्य आकर चली जाती है, जिसे देखकर वो समझ जाते हैं कि वो सभी अभी जिस जगह पर है वो वाइट आइलैंड है, ये पर उनको कोई खतरा नहीं है। इस जगह पर प्योर हार्ट वाली एंजल रहती है, उनसे उनको कोई भी खतरा नहीं है। वही अचानक रणविजय जी की आंखों के आगे एक दृश्य आता है जिसमें वो श्रेया और शिव को देखते हैं। उन दोनों को देखकर वो जल्द ही अपने आंखें खोल देते हैं। उनको इस बात का एहसास हो गया था कि होना हो श्रेया और शिव उनके बेहद पास है। कुछ दूरी पर खड़ा आदित्य अपने डैड को आंखें बंद करके और खोलते हुए देख लेता है और वो उनके बदलते हर एक एक्सप्रेशन को नोटिस कर रहा था। अपने डैड के चेहरे और मुस्कान देखकर आदित्य उनके पास आकर कहता है, क्या हुआ डैड? उद्धरण चिन्ह डॉट। रणविजय जी आदित्य की आवाज़ से एक नज़र उसकी तरफ देखते हैं और उसके आंखों में दिख रहे सवालों को पढ़कर वो उससे कहते हैं, कुछ नहीं आदि, मुझे इस जग से कोई भी निगेटिविटी नहीं आ रही है। हम इस जग पर सुरक्षित हैं और ख़ास बात तो ये है कि मुझे ऐसा आभास हो रहा है कि श्रेया और शिव हमारे बेहद पास है। उद्धरण चिन्ह डॉट। उनकी बात सुनकर सिया जी कहती है, हाँ आप ठीक कह रहे हो रणविजय, मुझे भी ऐसे ही लग रहा है कि मेरी बच्ची यही कहीं मेरे आसपास है। उद्धरण चिन्ह डॉट। नेहा जी कहती है, सिया और रणविजय भाई सा अगर आपको लग रहा है कि श्रेया और शिव हमारे बेहद पास है तो हमें उन्हें ढूंढना चाहिए, इससे पहले हम किसी और मुसीबत में पड़ जाए। उद्धरण चिन्ह डॉट। नेहा जी की बात सबको सही लगती है। सभी उस गार्डन से रास्ता बनाते हुए आगे बढ़ने लगते हैं। वही दूसरी तरफ जलन और विनय दोनों ने बेहद ही कम समय में अपनी शक्तियों के इस्तेमाल से ब्लैक आइलैंड के आसपास का पूरा एरिया छान मारा था, पर उनको कहीं पर भी श्रेया और शिव दिखाई नहीं दिए, जिससे दोनों ही बेहद परेशान लग रहे थे। अगर वे बिना श्रेया और शिव को बांदी बनाए यहाँ से वापस ब्लैक आइलैंड के अंदर प्रवेश करते हैं तो उन दोनों को महाराज विकराल का क्रॉप सहन करना पड़ सकता है, जो कि उनके लिए आसान नहीं था। पर अब आगे क्या अरे वो भी उनके समझ में नहीं आ रहा था। वही दूसरी तरफ कारागृह से निकलकर शकीरा और राजकुमारी सितारा सीधा अपने कक्ष में चली जाती है। वहां जाकर वो शकीरा से अपना हाथ छुड़ाकर दूर होते हुए कहती है, शकीरा तुमने मुझे रोका क्यों? अभी मैं उन सबको उनकी ओर दिखा देती।
उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात पर शकीरा उसका गुस्सा शांत करते हुए कहता है, राजकुमारी शांत हो जाए, हम गुस्से में आकर कुछ नहीं कर सकते हैं, हमको जो भी करना है वो शांत दिमाग से करना है। आप भूल गई हमको महाराज विकराल ने क्या कहा था, हमको उन सबको अपने वश में करना है और वो सब हम गुस्से में नहीं कर सकते, नहीं तो सब बिगड़ जाता, हमको ही सबका खामियाजा भरना पड़ सकता है, इसलिए शांत हो जाए और शांत दिमाग से सोचिए हमको आगे क्या करना है। उद्धरण चिन्ह डॉट। वही शकीरा के समझने पर कहीं जाकर राजकुमारी सितारा का गुस्सा शांत हो जाता है और शकीरा असल में उससे क्या कहना चाहता है वो उसकी समझ में आता है। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड। आप सबको आज का ये एपिसोड कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताना। एपिसोड अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। कहानी में आगे क्या होगा जानने के लिए सुनिए कहानी का अगला episode. Friends, thank you for watching.